हेलो दोस्तों वेल्खम बैक टो मैं यूट्यूब चैनल सो गैस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊगा कि जोई डॉक्टर्स लोग होते हैं वो सफ़ेद कोठी क्यों पेहनते है होस्पीटल एक ऐसी जगह है जहां कोई नहीं जाना चाहता है लेकिन अगर जीवन है तो बीमारी भी है और बीमारी में हमें होस्पीटल की तरफ ही रुख करना पड़ता है जहां डॉक्टर्स हमारी सेहत का ख्याल रखते हैं और उचीत इलाद से हमें स्वस्त करते हैं लेकिन जब भी किसी डोक्टर के पास जाते हैं तो एक बात गोर करने वाली होती है, और वो है उनका कोट, जोके सफेद रंगा होता है, आप चाहिए किसी भी डोक्टर के पास चले जाए, सवी हमेसा सफेद रंग कोट ही पहन कर रखते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसे क्या कारण है कि डॉक्टर्स का ये कोट सफ़ेद रंग का ही होता है किसी दूसरे रंग का क्यों नहीं होता है दरसल डॉक्टर्स के सफ़ेद रंग के कोट के पीछे की खास वजा होती है जिनसे सायद बहुत से लोग अंजान होते है सो दैस आज के इस वीडियो में आप लोगों को यही बता हुगा कि डॉक्टरस लोग सफ़ेद कोट क्यों पहेंते हैं तो आप लोगों को हर बार की तर हमारी इस वीडियो को बिलकल एंड तक देखना है तो चलिए गाई शोयो करते हैं आज की ये वीडियो सफ़ेद कोट आज डॉक्टरों की पहचान बन गया है और ये सिलसिला आज का नहीं है बलकि काफी समय से चला आ रहा है और अब शायद इस पहचान को बढ़लना मुश्किल होगा दरसल चिकित सामे साफ सफ़ाई का काफी महत्व होता है और डॉक्टरों के सफ़ेद कोट भी सफाई की निशानी होती है सफ़ेद कोट पर छोटी सी गंद की भी साफ नजर आ जाती है और ऐसे में ये इस बात का संकित होता है या भी से बढ़लना जरूरी है और इसके अलावा एक दूसरा कारण ये है कि सफ़ेद रंग सवच्ता का प्रतिक माना जाता है साथ ही ये इमानदारी, पवित्रता और भगवन के साथ संबन की निशानी भी होता है चोकी चिकित साके पेशे में इमानदारी और सवच्ता का काफी महत्व होता है और इनका सफेद कोट इस बात को दरसाता है कि उन्हें अपने पेशे में हमेसा इमानदारी और स्वाचता का ख्याल रखना है आज के वीडियो में इतना ही मैं होप करता हूँ कि आप लोगों को मेरा आज काई वीडियो अच्छा लगा होगा किस्टन आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए अगले वीडियो में तब तक के लिए स्टेट्यूंड ओके बाइबाइ टेक केर ठेंक यू